अब दूसरा हम बात करते हैं कोलकाता औद्योगिक प्रदेश की। तो हालाँकि हम देखें तो कोलकाता औद्योगिक प्रदेश जो है ये इसका विकास थोड़ा सा मुंबई औद्योगिक प्रदेश से इसका विकास थोड़ा सा कम हुआ है, लेकिन फिर भी इसे सबसे पहले या सर्वप्रथम विकसित औद्योगिक प्रदेश की संज्ञा दी जाती है। अब इसी में हम देखें कि इस औद्योगिक प्रदेश का जो विकास है वो हुगली नदी के दोनों किनारों पर हुआ है और कोलकाता और हावड़ा इस प्रदेश के हृदय स्थल के रूप में जाने जाते हैं और इसी संदर्भ में हुगली जो है वो इस औद्योगिक प्रदेश की रीढ़ कही जाती है या औद्योगिक, इस औद्योगिक प्रदेश की रीढ़ के नाम से इसे प्रसिद्धि मिली है। इस प्रदेश में हम देखें कि औद्योगिक विकास का आरंभ जो है वो सोलह से सोलह सौ चौरानवे के बीच में हुआ है, जब हुगली नदी को एक बंदरगाह के रूप में विकसित किया गया और इस नदी बंदरगाह के विकास ही कोलकाता जो है वो देश का एक अग्रणी औद्योगिक केंद्र के रूप में विकसित हो गया। इस औद्योगिक प्रदेश के प्रमुख औद्योगिक केंद्र की हम बात करें तो देखते हैं हल्दिया है, सिरार, श्रीरामपुर, रिसरा, हावड़ा, कोलकाता, शिवपुर, नैहाटी, टीटागढ़, सादपुर, बजबज, बिरलापुर और इसके साथ ही बसबेरिया, ये जो है वो इस औद्योगिक प्रदेश के प्रमुख औद्योगिक केंद्र हैं। इन केंद्रों में आ, अनेक प्रकार के उद्योगों का जो है वो विकास हुआ है, जिसमें सबसे अधिक इस पूरे औद्योगिक प्रदेश की जब हम बात करते हैं तो हमें पता है कि कोलकाता में, पश्चिम बंगाल में ही पूरे जूट उद्योग का बहुत अधिक विकास हुआ है और स्पेशली हुगली नदी के दोनों तटों के तटों पर या दोनों किनारों पर जो है वो जूट उद्योग जो है वो बहुत अधिक विकसित अवस्था में है। या इसके विकास को हम इसी बात से समझ सकते हैं कि भारत का जो लगभग सत्तर प्रतिशत जूट का उत्पादन है वो इसी क्षेत्र से ही प्राप्त किया जाता है। इसके बाद हम देखें, जब भारत का विभाजन हुआ तो भारत विभाजन के बाद अधिकांश जो पटसन उत्पादक क्षेत्र थे वो बांग्लादेश में चले गए और तब जो पूर्वी पाकिस्तान था वहाँ पर इसका जो उत्पादन है वो सर्वाधिक मात्रा में होता था, लेकिन विभाजन के बाद सर्वाधिक क्षेत्र जो है वो बांग्लादेश चले गए। इस समस्या के समाधान के लिए और अधिक पटसन का जो है वो उत्पादन प्रारंभ किया गया और जूट उद्योग के साथ-साथ और भी कई उद्योग जो हैं वो इस औद्योगिक प्रदेश में विकसित हुए। कोलकाता और टीटागढ़ की हम बात करें तो यहाँ पर कागज, कागज जो है वो तैयार किया जाता है, जबकि जो महीन सूती वस्त्र के लगभग 25 कारखाने जो हैं वो इसी प्रदेश में ही स्थापित हैं।
इसके बाद हम देखें देश का जो इंजीनियरिंग उद्योग है, यहाँ का सर्वश्रेष्ठ उद्योग माना जाता है इस औद्योगिक प्रदेश का। यहाँ डीजल बनाने वाले, डीजल के साथ विद्युत इंजन और डीजल पंप सेट, बिजली की जो मोटरें हैं या पंखे हैं, मोटर गाड़ियाँ, पेट्रो रसायन, जलयान, इलेक्ट्रॉनिक्स और कंप्यूटर आदि बनाए जाने वाले ये जो उद्योग हैं यहाँ बहुत ही विकसित अवस्था में है जूट उद्योग के साथ ही साथ। इसके बाद हम देखें कि देश का सबसे बड़ा आ, मोटर गाड़ी बनाने का जो कारखाना है हिंद मोटर्स, ये भी आपके उत्तरपाड़ा में ही स्थित है। और कोलकाता की जो गार्डन रिच फैक्ट्री है वो आपके नौसैनिक, मछली पकड़ने और सामान ढोने वाले जो अन्य प्रकार के जलयान बनाने में प्रसिद्धि इस क्षेत्र को मिली है, इस जगह को। और हल्दिया को तो देश का सबसे बड़ा तेल शोधन केंद्र के नाम से या पेट्रो रसायन उद्योग के रूप में ये जो केंद्र है ये विकसित हुआ है। तो ये जो क्षेत्र हैं या ये जो उद्योग हैं या औद्योगिक केंद्र की हम बात कर रहे हैं, ये सभी इस कोलकाता औद्योगिक प्रदेश के विकास के लिए उत्तरदायी हैं। इसके बाद तीसरा हम देखते हैं बेंगलुरु कोयम्बटूर औद्योगिक प्रदेश। हमें पता है कि बेंगलुरु जो है वो कर्नाटक की राजधानी है और कोयम्बटूर जो है वो तमिलनाडु का एक प्रमुख औद्योगिक केंद्र है। ये दोनों शहरों के बीच में ही एक लंबी पट्टी के रूप में उद्योगों का, अलग-अलग उद्योगों का विकास हुआ है। और इस प्रदेश में जो कपास का उत्पादन है ये पूरे देश का मुख्य कपास उत्पादक क्षेत्र हम इसे कह सकते हैं। और इसीलिए यहाँ के आसपास के जितने भी गांव हैं या विकसित विकसित रूप में जो शहर हैं, यहाँ पर छोटे-छोटे वस्त्र निर्माण केंद्र जो हैं वो विकसित अवस्था में हमें देखने को मिलते हैं। और यदि हम भागिता की बात करें, सहभागिता की बात करें कि वस्त्र उत्पादन में इस औद्योगिक प्रदेश का, इस औद्योगिक प्रदेश की कितनी भागीदारी है, तो हम देखेंगे कि पूरे देश का 20% धागा जो है वो तमिलनाडु में ही उत्पादित किया जाता है। और सिर्फ कोयम्बटूर की हम बात करें तो यहाँ पर सूती वस्त्र की लगभग इक्यानवे मिलें हैं। इस प्रकार हम देखें कि औद्योगिक प्रदेश में सूती वस्त्र उत्पादन में इसकी प्रधानता है प्रमुख रूप से इस औद्योगिक क्षेत्र में। इसके अलावा बेंगलुरु जो है यहाँ पर कई कंपनियाँ के नाम से हम बेंगलुरु जो है वो प्रसिद्ध है, जिसमें आपका प्रमुख है हिंदुस्तान वायुयान कंपनी जिसे हम एच ए एल कहते हैं। दूसरा आपका हिंदुस्तान मशीन टूल्स है जिसे एच एम टी के नाम से जानते हैं। तीसरा भारतीय दूरभाष लिमिटेड है जिसे हम एच टी एल कहते हैं, और भारतीय विद्युत उपकरण या इन्फोसिस और विप्रो लिमिटेड, इन सभी से तो आप बहुत अच्छी तरह से परिचित हैं और ये सभी जो हैं वो बेंगलुरु में ही स्थापित हैं। पिछले दो दशकों की यदि हम बात करें तो बेंगलुरु जो है वो भारत का प्रमुख कंप्यूटर और सूचना प्रौद्योगिकी के मामले में एक प्रमुख केंद्र के रूप में विकसित हुआ है। इन सब के अतिरिक्त यहाँ पर हम देखेंगे कि जो बसें होती हैं उनकी बॉडी, कांच के सामान, चीनी मिट्टी के बर्तन, सूती वस्त्र तो है ही, और इसके साथ ही साथ जो रेल के डिब्बे बनाने के उद्योग जो हैं वो यहाँ पर स्थापित किए गए हैं। इस औद्योगिक प्रदेश की एक अन्य महत्वपूर्ण हम बात करें तो देखेंगे इस औद्योगिक प्रदेश के चेन्नई क्षेत्र में पेट्रोलियम संयंत्र, सेलम से तो आप बहुत अच्छी तरह से परिचित हैं, जहां पर लौह इस्पात कारखाना स्थापित है और इसके साथ ही साथ उर्वरक बनाने का कारखाना भी यहाँ पर स्थापित किया गया है। बच्चों, अभी हमने देखा कि बेंगलोर में सूचना उद्योग जो है वो बहुत अधिक विकसित अवस्था में पहुंच रहा है। तो सूचना प्रौद्योगिकी क्या है? सूचना तकनीक जो है वो आज बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण हो जा, होती जा रही है और वर्तमान समय में हम देखें तो वास्तविकता ये है कि कंपनी का जो काम है वो 24 घंटे संचालित होता है। ये कैसे? तो संयुक्त राज्य अमेरिका का न्यूयॉर्क और भारत का बेंगलुरु बेंगलुरु जो है वो कुछ सॉफ्टवेयर कंपनियों ने समझौता किया है। वे न्यूयॉर्क में दिन के समय ऑफिस में और कंप्यूटर सॉफ्टवेयर पर काम करेंगी, तब भारत में रात होगी और अपने कार्य दिन की समाप्ति के बाद वे जो रिजल्ट आएगा वो बेंगलुरु भेज देंगे। और जब न्यूयॉर्क में रात होगी तो भारत के बेंगलोर में दिन होगा और उसी सॉफ्टवेयर पर भारत में आगे का काम चल रहा होगा। ये पूरे विश्व स्तर पर इस तरीके से जो शिफ्टिंग में काम किए जाते हैं उसके कई रास्ते हैं और ये संवाद के साथ साथ कार्य भी साथ ही साथ करते हैं। ये इस प्रकार से होता है मानो दोनों जो हैं वो आजू बाजू के ही कार्यालयों में बैठे हुए हैं और इसका प्रौद्योगिकी का राजनीतिक, सामाजिक, आर्थिक परिवर्तन के कारण ही ये सारा कुछ संभव हो, हो सका है। और वर्तमान में हम देख रहे हैं कि ये सारे उद्योग जो हैं वो भूमंडली हो गए हैं, ग्लोबलाइजेशन हो गया है इनका। ये आ, इनकी जो स्थिति है वो निर्धारित होती है वहाँ पर मिलने वाले जो संसाधन की उपलब्धता है, लगने वाली लागत और वहाँ पर औद्योगिक अवसंरचना के कारण।
इसके बाद हम अगले औद्योगिक प्रदेश गुजरात औद्योगिक प्रदेश की बात करते हैं और इस औद्योगिक प्रदेश के जो प्रमुख शहर हैं वो दो महत्वपूर्ण शहर हैं, पहला अहमदाबाद और बड़ोदरा। तो इसी दो महत्वपूर्ण शहरों के नाम के आधार पर ही इसे अहमदाबाद बड़ोदरा औद्योगिक प्रदेश भी कहा जाता है। इसे, इसमें हम देखेंगे कि प्रमुख औद्योगिक केंद्र जो हैं वो यहाँ के जामनगर है, राजकोट है, सूरत, बड़ोदरा, खेड़ा, इसके बाद भरूच और गोधरा, ये इस औद्योगिक प्रदेश के प्रमुख औद्योगिक केंद्र हैं। अहमदाबाद से हम सभी परिचित हैं कि यहाँ पर ये सूती वस्त्र उद्योग के लिए फेमस है और साथ ही साथ सूरत में हीरे की कटिंग के लिए, हीरे की कटाई के लिए और इसके साथ सोना चांदी के जो जेवर हैं, आभूषण जो बनाए जाते हैं और वस्त्र के उद्योग जो हैं वो यहाँ पर बहुत अधिक विकसित अवस्था में हैं। और अमूल दूध, दही, छाछ, ये सबसे तो आप बहुत अच्छे से परिचित हैं, जो कि यहाँ गुजरात में आनंद डेयरी जो है यहाँ पर बनाए जाते हैं, यहाँ पर इसका मैन्युफैक्चरिंग होता है और आनंद में आनंद डेयरी जो है वो यहाँ पर बहुत विकसित अवस्था में है, जो कि, जो कि पूरे देश भर में प्रसिद्ध है। और आनंद में डेयरी उद्योग जो है वो बहुत विकसित अवस्था में है और इससे रिलेटेड जो अमूल दूध, दही या छाछ, बटर, ये सब जो प्रोडक्ट आप यूज़ करते हैं इससे बहुत अच्छी तरह से परिचित होंगे, जिसका निर्माण यहीं पर किया जाता है। इसके साथ ही साथ अहमदाबाद में जो इंजीनियरिंग सामान है और इलेक्ट्रॉनिक्स, सॉफ्टवेयर और दवाइयाँ, ये भी यहाँ के प्रमुख विकसित उद्योग हैं। इसके बाद हम अगले औद्योगिक प्रदेश की बात करें जिसे हम छोटा नागपुर औद्योगिक प्रदेश कहते हैं। इस औद्योगिक प्रदेश का विस्तार जो है वो पश्चिम बंगाल से लेकर दामोदर घाटी, सिंहभूम, झारखंड के सिंहभूम और ओडिशा तक है। इसीलिए इसे हम राउरकेला, जमशेदपुर औद्योगिक प्रदेश के नाम से भी जाना जाता है। सिंहभूम हमें पता है ये पूरा छोटा नागपुर का क्षेत्र ही धात्विक और अधात्विक खनिजों के दृष्टिकोण से बहुत ही संपन्न है और सिंहभूम का जो क्षेत्र है ये लौह अयस्क, तांबा, यूरेनियम, मैग्नीज आदि के लिए और दामोदर घाटी जो है वो कोयले के लिए विशेष रूप से जाना जाता है। इसके पहले आपने पढ़ा भी है जिसमें आपने कोयले की पेटी पढ़ी थी, तो जो नदी घाटियां हैं उसमें दामोदर नदी घाटी कोयले के लिए प्रसिद्ध है।
इसके बाद हम देखेंगे आ, इसी कारण से लौह अयस्क और कोयले की उपलब्धता के कारण ही इस क्षेत्र में लौह इस्पात उद्योग का विकास बहुत अच्छी तरह से हुआ है, जिसमें हम जमशेदपुर, बोकारो, दुर्गापुर, राउरकेला और बर्नपुर, ये सभी जो हैं वो लौह इस्पात के जो विकसित केंद्र हैं। इसके बाद भारी इंजीनियरिंग उद्योग, आपका रांची में भारी इंजीनियरिंग उद्योग है। उर्वरक उद्योग की जब हम बात करें तो ये सिंदरी में स्थापित किया गया है और डालमिया नगर का सीमेंट कारखाना, इनसे भी आप बहुत अच्छी तरह से परिचित हैं। तो डालमिया नगर के जो जपला है, यहाँ पर सीमेंट उद्योग जो है स्थापित किया गया है। तो ये प्रमुख क्षेत्र जो हैं या उद्योग जो हैं वो छोटा नागपुर औद्योगिक प्रदेश की विशेषता है। इसके बाद हम बात करते हैं विशाखापट्टनम गुंटूरू औद्योगिक प्रदेश। ये औद्योगिक प्रदेश विशाखापट्टनम जिले से लेकर प्रकाशम जिले तक स्थित है और इस प्रदेश के विकसित होने का प्रमुख कारण जो है वो विशाखापट्टनम का विशाखापट्टनम और मछलीपट्टनम बंदरगाह जो है यहाँ पर इसका स्थित होना है। और इसके साथ ही गोदावरी घाटी में, गोदावरी नदी घाटी में जो पेट्रोलियम की उपलब्धता है और पेट्रोलियम के साथ साथ जो यहाँ पर कोयले के निक्षेप हैं, ये दोनों भी यहाँ की समृद्धि के प्रमुख कारण हैं। इसी कारण यहाँ पर लौह अयस्क का कारखाना या लौह इस्पात कारखाना जो है स्थापित किया गया है। विशाखापट्टनम में हम देखेंगे हिंदुस्तान शिपयार्ड लिमिटेड की स्थापना की गई है, जहाँ पर बड़े-बड़े जहाज के पोत बनाए जाते हैं। इसी प्रकार हम देखेंगे इस प्रदेश में जो चीनी उद्योग है, वस्त्र उद्योग, जूट उद्योग और कागज उद्योग और इसके साथ ही साथ उर्वरक उद्योग भी इस औद्योगिक प्रदेश की एक प्रमुख विशेषता है। इसके बाद हम बात करते हैं अगले औद्योगिक प्रदेश गुड़गांव, दिल्ली, मेरठ औद्योगिक प्रदेश। दिल्ली के आसपास के जो शहर हैं जिसमें आपका गुड़गांव आता है, फरीदाबाद, मोदीनगर, मेरठ, अंबाला, मथुरा, सहारनपुर, नोएडा, कुरुक्षेत्र, करनाल और पानीपत आदि, ये सभी जो हैं इन पूरे क्षेत्रों तक इस औद्योगिक प्रदेश का विस्तार हुआ है। हालाँकि हम देखें तो ये जो औद्योगिक प्रदेश है वो खनिज स्रोतों से, जो खनिज संसाधन जहाँ पर मिलते हैं उनसे यहाँ इसकी जो पहुँच है वो बहुत दूर है। और इसी कारण यहाँ पर देखेंगे कि जो इलेक्ट्रॉनिक्स हैं, मोबाइल या खेल के सामान, बिजली के सामान, होजियरी, ट्रैक्टर या साइकिल, कृषि उपकरण और आगरा का जो औद्योगिक क्षेत्र है, यहाँ पर कांच और चमड़े के उद्योग, मथुरा में तेल शोधनशाला उद्योग, फरीदाबाद में इंजीनियरिंग उद्योग, सहारनपुर में कागज़ उद्योग, इन सभी उद्योगों का विकास यहाँ पर हुआ है। गुड़गांव की यदि हम बात करें तो गुड़गांव में प्रमुख उद्योग जो है वो ऑटोमोबाइल है, वस्त्र निर्माण, इलेक्ट्रॉनिक सामान और बीपीओ, ये सभी जो हैं ये गुड़गांव के प्रमुख विकसित औद्योगिक कारखाने हम कह सकते हैं या औद्योगिक केंद्र हैं। इसके बाद हम अगला देखते हैं कोल्लम तिरुवनंतपुरम औद्योगिक प्रदेश। ये औद्योगिक प्रदेश जो है वो केरल के छोर पर या केरल के किनारे हम कह सकते हैं स्थित है। इसका जो विस्तार है वो तिरुवनंतपुरम, कोल्लम, अल्लमपुजा, अल्लमपुजा, एर्नाकुलम और त्रिचुर, इन जिलों में इन ये औद्योगिक औद्योगिक क्षेत्र जो है वो फैला हुआ है। ये प्रदेश देश के ये भी गुड़गांव, दिल्ली, मेरठ औद्योगिक प्रदेश की भांति खनिजों से ये भी औद्योगिक प्रदेश काफ़ी दूर में स्थित है और इन क्षेत्रों में जो कृषि उत्पाद हैं उनके आधार पर उद्योगों का विकास हुआ है। इन उद्योगों के अतिरिक्त मतलब कृषि उत्पाद पर आधारित उद्योग के अलावा यहाँ पर हम देखेंगे कि सूती वस्त्र उद्योग है, चीनी उद्योग है, चमड़ा उद्योग है, कागज उद्योग और नारियल के रेशे के उत्पाद से संबंधित जो उद्योग है या इसके साथ ही तेल परिसंस्करण उद्योग इस क्षेत्र के या इस औद्योगिक प्रदेश के प्रमुख औद्योगिक कारखाने। इसके बाद हम देखते हैं दुर्ग, रायपुर, बिलासपुर, कोरबा औद्योगिक क्षेत्र। इस नाम से आप बहुत अच्छे से परिचित होंगे क्योंकि ये आपके छत्तीसगढ़ का औद्योगिक प्रदेश है और छत्तीसगढ़ में स्थित ये औद्योगिक क्षेत्र मूल रूप से स्थानीय खनिज पर ही आधारित है। आपको पता है कोरबा में कोयला और बॉक्साइट की उपलब्धता के आधार पर एल्यूमिनियम उद्योग, दुर्ग में जो है वो आपका लौह अयस्क के आधार पर जो है लौह अयस्क तो मिलता ही है और साथ ही साथ जो पूरा छत्तीसगढ़ का मैदानी क्षेत्र है जहाँ पर चूना पत्थर की उपलब्धता है और इस चूना पत्थर के आधार पर सीमेंट उद्योग यहाँ पर बहुत विकसित अवस्था में है। तीसरी पंचवर्षीय योजना के दौरान हम देखेंगे कि यहाँ पर भिलाई इस्पात संयंत्र की स्थापना की गई, वो भी रूस के तकनीकी सहयोग के द्वारा। और ये जो संयंत्र है वो आपके कोलकाता मुंबई मुख्य रेल मार्ग पर स्थित है, जिसके कारण ये और ज़्यादा विकसित अवस्था में है। और साथ ही साथ हमने देखा कि जो कच्चे माल की उपलब्धता है, चाहे हम लौह अयस्क की बात करें या हम कोयले की बात करें या हम बॉक्साइट की बात करें या चूना पत्थर, इससे संबंधित जो सीमेंट उद्योग, लौह इस्पात उद्योग और एल्यूमिनियम उद्योग, और जो एनटीपीसी के जो कारखाने हैं कोयले की उपस्थिति के कारण ये सभी यहाँ पर विकसित अवस्था में देखने को मिलते हैं और इसके लिए कच्चा माल जो है वो यहाँ पर स्थानीय स्तर पर ही उपलब्ध हो जाता है। बच्चों, अभी हमने भिलाई इस्पात संयंत्र की बात की। ये भिलाई नगर में स्थित है। इस संयंत्र के लिए, भिलाई इस्पात संयंत्र के लिए लौह अयस्क संतानवे किलोमीटर दूर स्थित, जो दक्षिण में स्थित है, दल्ली राजहरा की जो पहाड़ियां हैं वहां से आता है। कोयला कोरबा एवं झारखंड की झरिया खान से आता है। और इसके साथ ही जो कच्चे माल की सुविधा के कारण ही यहाँ पर इस्पात की रोलिंग मिल्स और रायपुर में रेल वैगन सुधारने का कारखाना स्थापित किया गया है। अब यही छत्तीसगढ़ में ही हम बात करें, जो बालको या भारत एल्यूमिनियम कंपनी लिमिटेड जो है, इसकी आधारशिला 27 नवंबर 1965 को रखी गई, जिसमें उत्पादन का कार्य 7 मई 1975 से प्रारंभ हुआ। कोरबा के अलावा ये सरगुजा के मैनपाट, अमरकंटक और आसपास की जो अन्य जगहें हैं जहां पर बॉक्साइट की प्रचुरता मिलती है, वहां पर से ये कच्चा माल इनको आयात किया जाता है। बॉक्साइट के नए स्रोत के रूप में बालको की जो सरगुजा जिले की मैनपाट खदान है, इसके साथ ही साथ फुटका पहाड़ से भी बालको की निजी खानों से बॉक्साइट जो है वो प्राप्त किया जाता है। कोरबा में आज 671 औद्योगिक उपक्रम इकाई जो है वो स्थापित की गई है मध्यम और बड़ी यूनिटों के रूप में। कोरबा के बीचों बीच से जो गुजरने वाली हसदो नदी है, इससे यहाँ कारखानों को पानी की पूर्ति हो जाती है। और बॉक्साइट के अतिरिक्त कोयले का यहाँ पर विशाल भंडार भी है और कोयले की इस विशाल भंडार होने से यहाँ पर थर्मल पावर की भी स्थापना की गई है, जिससे इस संयंत्र को और राज्य दोनों को ही बिजली की आपूर्ति की जाती है। इस तरह से हम देख रहे हैं कि ये ऊर्जा के केंद्र के रूप में भी उभरा है। साथ ही यहाँ पर सीमेंट, कागज, लुगदी, इलेक्ट्रिकल्स और इलेक्ट्रॉनिक्स, कोसा, हथकरघा उद्योग भी जो है वो विकसित अवस्था में है। रायगढ़ में जिंदल ग्रुप का लौह इस्पात का कारखाना कार्यरत है। इसके मुख्य औद्योगिक केंद्र जो हैं वो भिलाई, दुर्ग, रायपुर, कुम्हारी, जामुल, मांढर, महासमुंद, बिलासपुर, कोरबा, चांपा, अकलतरा, रायगढ़ और सिरगिट्टी, ये सभी जो हैं वो इस औद्योगिक केंद्र के प्रमुख केंद्र के रूप में उभरे हैं।
बच्चों 2007 में सरकार ने देश में औद्योगिक विकास, आय में बढ़ोतरी, रोज़गार के प्रोत्साहन तथा आर्थिक गलियारों के विकास के लिए एक नीतिगत पहल की है, जिसमें प्रमुख दिल्ली मुंबई औद्योगिक गलियारे के रूप में इसने आठ निवेश क्षेत्रों की घोषणा की है। इसकी जानकारी हम नीचे देख पा रहे हैं जिसमें मानचित्र में भी आपको बहुत अच्छी तरह से स्पष्ट हो रहा होगा। पहला है अहमदाबाद धौलेरा निवेश क्षेत्र, जो गुजरात में है। फिर शेंद्रा बिदकिन औद्योगिक पार्क सिटी, जो महाराष्ट्र में औरंगाबाद के निकट है। फिर तीसरा है मनेसर बावल निवेश क्षेत्र, जो हरियाणा में है। चौथा खुशखेड़ा भिवाड़ी नीमराणा निवेश क्षेत्र, जो राजस्थान में है। पांचवा है पिथमपुर धार महू निवेश क्षेत्र, जो मध्य प्रदेश में है। छठवां दादरी नोएडा गाजियाबाद निवेश क्षेत्र, जो महाराष्ट्र में है। और जोधपुर पाली मारवाड़ क्षेत्र, जो राजस्थान में है। इसके अलावा चेन्नई बेंगलुरु औद्योगिक गलियारा, बेंगलुरु मुंबई आर्थिक गलियारा और अमृतसर कोलकाता औद्योगिक गलियारा पूर्वी तटीय क्षेत्र के औद्योगिक गलियारे हैं।
अब हम देखते हैं कि औद्योगिकरण की हमने बात की, औद्योगिक प्रदेश के बारे में हमने देखा, तो औद्योगिकरण के क्या प्रभाव पड़ते हैं। तो औद्योगिकरण के कुछ फायदे भी हैं, अच्छी बातें भी हैं और उससे कुछ नुकसान भी हैं। तो फायदे क्या-क्या हैं? जिस भी क्षेत्र में उद्योगों का विकास होता है तो हम देखेंगे कि वहाँ पर बड़े सम, आ, बड़े पैमाने पर सामान का उत्पादन होने लगता है। अब कोई भी चीज़ जो है वो बड़े पैमाने पर उत्पादित होगी तो नेचुरली है कि डिमांड के अकॉर्डिंग जब वहाँ पर प्रोडक्शन होगा तो वो चीज़ जो है वो सस्ती हो जाती है और सस्ते सामान जो है वो वहाँ पर रहने वाले लोगों को उपलब्ध हो जाते हैं। फिर औद्योगिकरण से हम देखेंगे कि लोगों के जीवन स्तर में भी सुधार होता है, क्योंकि जहाँ पर भी उद्योग स्थापित किए जाएँगे वहाँ पर लोगों को रोजगार मिलेगा, रोजगार होगा और रोजगार जब मिलेगा उन्हें तो उनकी आय का सोर्स हो जाएगा, इनकम के सोर्स उनके बन जाएँगे। और इसके साथ ही साथ उस क्षेत्र में जो मूलभूत सुविधाएँ हैं, चाहे हम शिक्षा, चिकित्सा, इन सब की बात करें, आवास से संबंधित, तो ये भी जो है वो आसानी से वहाँ पर विकसित हो जाती हैं, जिसके कारण लोगों का जीवन स्तर जो है वो बहुत अच्छा हो जाता है, ऊंचा हो जाता है।
फिर हम देखेंगे कि जो उपभोक्ता वस्तुएँ हैं उनके कई विकल्प जो हैं वो उपलब्ध हैं। तो जो वहाँ पर रहने वाले लोग हैं, जो उपभोक्ता हैं, जो ग्राहक हैं, उनको इस विकल्प, बहुत सारे विकल्प जो हैं, विकल्प के रूप में वो वहाँ पर उपलब्ध हो जाते हैं। इसके साथ ही साथ हमने देखा कि भाई जीवन स्तर में वृद्धि हो रही है, तो जीवन स्तर में वृद्धि तभी होगी जब वहाँ पर आ, कोई उद्योग स्थापित हो रहा है, औद्योगिकरण, और उस औद्योगिकरण के कारण नए-नए रोजगार के जो अवसर हैं वहाँ लोगों को मिलने लगते हैं। फिर औद्योगिकरण से ही आयात और निर्यात के लिए, मतलब जो कच्चा माल आ, कहीं से आयात किया जा रहा है, तैयार माल को दूसरे देशों में निर्यात किया जाएगा, तो इससे परिवहन के जो हैं वो नए-नए साधन, सुगम और सस्ते परिवहन के साधन जो हैं वो विकसित होने लगते हैं। इसके साथ ही साथ उस क्षेत्र में चूँकि औद्योगिकरण विकसित अवस्था में होता है तो पूरे जितने भी संसाधन वहाँ पर उपलब्ध होते हैं उन सभी संसाधनों का उपयोग जो है वो कर लिया जाता है। इसके साथ ही साथ जब जो तैयार माल है या उपलब्ध जो हम ये कहें कि जो उत्पाद है उसको हम जब दूसरे देशों को बेचते हैं, निर्यात करते हैं, तो उस निर्यात से वहाँ पर विदेशी मुद्रा की भी अच्छी खासी कमाई हो जाती है, जो हमारे राष्ट्र के लिए एक बहुत अच्छी स्थिति होती है। तो ये तो हो गए औद्योगिकरण के फायदे, लेकिन इससे कुछ नुकसान भी होते हैं, क्योंकि जैसे कहीं पर जो उद्योग लगाया जाता है, औद्योगिकरण बहुत विकसित अवस्था में होता है, तो उद्योग जब भी लगाए जाते हैं तो उसका उद्देश्य ही हम मैक्सिमम देखते हैं कि अधिक से अधिक लाभ कमाना होता है, तो वहाँ पर पर्यावरण को या पर्यावरण की सुरक्षा को एक ताक पर रख दिया जाता है। पर्यावरण को बहुत अधिक नुकसान होता है, पर्यावरण को नुकसान तो होता ही है, साथ ही साथ वहाँ पर जो श्रमिक कार्य करते हैं उनके स्वास्थ्य पर भी बहुत ज़्यादा बुरा प्रभाव जो है वो पड़ता है। हम उद्योगों की स्थापना के लिए बड़े पैमाने पर, वृहद स्तर पर जो है वो वनों को काट देते हैं, वन क्षेत्र को नुकसान पहुंच, पहुंचाते हैं, तो वहाँ पर वनों की कटाई होने से, वनस्पति आवरण के हटने से वहाँ पर मृदा, वहाँ पर की ज़मीन को बहुत अधिक नुकसान होता है। एक तो वहाँ पर उसका अपरदन जो है वो बहुत तेज़ी से होने लगता है, मृदा का कटाव भी जो है वो बहुत तेज़ी से होने लगता है। हम पर्यावरण में देखेंगे कि तापमान में वृद्धि की प्रवृत्ति, क्योंकि उद्योग जो है उससे बहुत ज़्यादा सी ओ टू गैस का निष्कासन होता है और साथ ही साथ हम पेड़ों की कटाई कर देते हैं तो ऑक्सीजन की कमी होती है, वो एब्जॉर्ब नहीं कर पाते हैं सी ओ टू गैस को एब्जॉर्ब करने के लिए वनस्पति आवरण को हम हटा देते हैं, हरियाली जो है वो बहुत कम रह जाती है। तो अभी वर्तमान की जो एक गंभीर समस्या ग्लोबल वार्मिंग, ऐसी समस्याएं भी जो है वो उत्पन्न होने लगती हैं। तो ज़रूरत इस बात की है कि ठीक है हम विकास तो करें, लेकिन पर्यावरण को अपने पारिस्थितिकी को ध्यान में रखते हुए हमें अपने विकास को करना चाहिए, चाहे वो उद्योगों का विकास हो, नगरीकरण हो। तो औद्योगिकरण, नगरीकरण जिस प्रकार से भी हम विकास कर रहे हैं तो हमें अपने पारिस्थितिकी को ध्यान में रखते हुए करना चाहिए, ताकि हम पर्यावरण को कम से कम नुकसान पहुंचाए बिना अपने मृदा संसाधन, जल संसाधन, ये सभी को भी तो हम नुकसान पहुंचाते हैं, क्योंकि उद्योगों से निकलने वाला जो अपशिष्ट है उसे हम नदियों में बहा दे रहे हैं और नदियों के माध्यम से वो जाकर फिर हमारे महासागरों में मिल जाता है। तो हर प्रकार से हम अपने पर्यावरण को नुकसान पहुंचाते हैं, चाहे वो जल संसाधन हो, मृदा संसाधन हो, भूमि संसाधन हो या फिर ग्लोबल वार्मिंग, किसी भी तरीके से हम बात करें तो आवश्यकता इस बात की है कि विकास तो किया जाए, लेकिन इन सभी बातों को ध्यान में रखते हुए, ताकि हम पारिस्थितिकी का संतुलन बनाए रखते हुए इस विकास की ओर आगे बढ़ें, तभी तो इन, इस औद्योगिकरण के फायदे हैं। अदरवाइज इस नुकसान की जो भरपाई है वो हम सभी मिलकर भी नहीं कर पाएंगे।